हेलो दोस्तों सौगत है आप सभी का मेरे यूटूब चैनल पर हमने कल की वीडियो में देखा था कि नैशनल कमिशन फॉर भूमें राश्टी महिला आयोग में इंटरेंशिप अपॉचुनिटी के बारे में क्या-क्या इलिजिबिल्टी हैं और कैसे अपलाई कर सकते हैं दोस्तों आज की वीडियो में हम एक और इंटरेंशिप अपॉचुनिटी के बारे में देखें गे तो आज की हमारी इंटरेंशिप है में आपको वीडियो की लाश में बताऊंगा जैसे सुनकर आप काफी खूस होंगे आई यह थोड़ा और जान लेते हैं एंजसी आइसी के बारे में एंजसी आइसी एक नियुजसी का और गनाइजेशन एंजसी आइसी एक्टोबर 23 को एक यूथ वाक और गनाइस कर ला जो च अचिक लाश में टुसे एंजसी के बारे में तो आयए जानते हैं इंटर्शिप के वारे में अस्वार इंट्राइट पार्चिनिटी तो वी इन वाल्वेड इन बोथ लीगल पॉलिसी एडवीड़ियों वर्क ऑं पो निलिगल प्रॉलिसी एडवीड शिए वर्क अनुड कि इसके इलिजबिल्टी के NJCIC की ने ऐसी कोई खास इलिजबिल्टी मेंशन नहीं करी है साथ ही साथ उन्हों ने ये कहा है कि वो सभी को एक्कॉल अपॉर्चनिटी देंगे वो किसी को भी रेस, कलर, रिलीजन, नेशनल ओरिजन, सेक्स, फिजिकल एंड मैंटली डिसिबिल्टी और एज के उस पर डिस्किमिनेट नहीं करेंगे NJCIC की इंटरेंशिप की लोकेशन एक हाइब्रिड वर्क मॉडल है वैसे तो अगर आप NJCIC न्यू जर्सी जाएंगे तो आपको टू डेज इन वीक काम करना पड़ेगा और जर्सी हेटी में बाकी दिन आपको रिमोटली रहना होगा और वर्क फ्रॉम होम आप कर सकते हैं तो इंटरेंट में एफ द ऑपॉच्चिनिटी टू अटेंट कोर्ट और अदर इन परसेंट इवेंट्स अक्रॉस थी स्टेट हाँ तो जान लेते हैं जिसका आप सभी को बेस अबरी से इंतचार था कि कौन बनेगा करोड़ पती सौरी कौन बनेगा लगपती आपको इसमें कितनी धनराशी मिलेगी एंजे सी आई सी ऑफसर स्टीपेंड ऑफ ट्वेंटी फाइफ फंड्रेड डॉलर जो कि इंडियन मनी में एराउंड टू लैक होता है अपनी होवीज और इंटरस्ट पर पैसा खर्च करिए अगर आप इस इंटरेंशिप में सेलेक्ट हो जाते हैं आईए जान लेते हैं कि डियूरेशन क्या है अपना कवर लैटर तयार कर सकते हैं और इसमें अपलाई कर सकते हैं तो आईए जानते हैं अप्लिकेशन प्रोसीजर क्या है अप्लिकेशन फॉर दा इंटरर्शिप सुट बी सेंड टू एंजेसियाईसी लीगल डारेक्टर जो एंजेसी के लीगल डारेक्टर है उनको आपकी अप्लिकेशन आपको सेंट करनी है जो के उन्होंने अपनी इमेल मैशन करे है उस पहर जाएगी इमेल है s-n-o-l-a-n at the rate njcic.org और आपको ध्यान रहे है इमेल का subject line रहेगा summer internship application and should include a resume है आपको उसमें अपना resume attach करना है और एक brief cover letter और एक brief cover letter attach करना है कि आपका क्या interest है njcic में work करने का और आप कैसे उनको help कर सकते हैं या njcic आपको कैसा help करेगी अगर आप मैंसे किसी ने मेरे national commission for women राष्टी महिला आयो कि internship opportunity के बारे में नहीं जाना है तो आप description में जाके link open कर सकते हैं और internship के बारे में जान सकते हैं तो इसकी website की link भी description box में mention कर दूँगा तो तो गूगल site जिस पर मैंने ये पूरा create किया है वो भी link में description box में mention करूँगा इससे अगर आपको कोई problem है तो आप आसानी से देख सकते हैं at last I will say subscribe my channel like my video and comment subscribe my channel so that in future you don't miss any update regarding the internship मैं आगे भी ऐसे ही बहुती बहुतरी internship के बारे मैं आपको बताता रहूँगा thank you so much